So hey friends once again welcome back to my channel so friends आज की वीडियो थोड़ी इंटरेस्टिंग फनी और टेस्टी होने वाली है। अब आप सोचेंगे कि वीडियो तो इंटरेस्टिंग और फनी तो हो सकती है, पर वो टेस्टी कैसे होगी? वो तो आपको आगे वीडियो में ही देख के पता चलेगा। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरी हर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी और मुझे मुझे थोड़ा मोटिवेशन भी मिलेगा। सो फ्रेंड्स चलिए अब वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
सो फ्रेंड्स वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं कुछ yummy चीज़ से और ये जो आप देख सकते हैं वो मैगी है और इधर ये है गाजर और ये गाजर से आ, मेरी मम्मा ने ये गाजर का हलवा बनाया था। ये बहुत ही अच्छा है अच्छा लग रहा था। आ, मैं इसकी फ़ोटो भी आपको दिखाऊँगी। तो मैं आपको बता दूँ कि मम्मा ने ये कैसे बनाया था गाजर का हलवा। पहले मम्मा ने इसे थोड़ा सा भुना था घी में, ढेर सारे घी में और फिर उससे जब वो थोड़े सॉफ्ट हो गए तो फिर उसे एकदम क्रश कर दिया था मतलब एकदम अच्छे से उसे तोड़ दिया था। और फिर मम्मा ने दूध को दूध को थोड़ा गाढ़ा करके उसे मम्मा पहले गरम कर दी थी, फिर उसको गाढ़ा करके मम्मा ने गाजर, जो गाजर थी उसमें डाल दिया था। तो ये देखिए, ये तब ऐसा उसका टेक्सचर आएगा। फिर मम्मा ने ये इधर डाल दिया था वो ड्राई फ्रूट्स ड्राई फ्रूट्स को, ड्राई फ्रूट्स को ना उन्होंने मिक्स कर दिया था। और फिर जब मम्मा ने इसमें चीनी डाली थी, इतनी अच्छा कलर आ गया था। तो देखिए अब मम्मा इसमें डालने जा रही हैं चीनी। देखिए चीनी मम्मा ने डाल दी और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगी। फिर थोड़ी देर इसे ऐसे ही भून भूनने के बाद इस देखिए इसका कलर कितना अच्छा हो गया। ये जब रेडी हो गया था बहुत ही अच्छा लग रहा था और ये मैगी इतना अच्छा था, इस पर प्याज और वो सब डाला है। और फिर हम लोग चले गए थे पार्क में। पार्क यहीं पास में है, पार्क बना है अंबेडकर पार्क। वहाँ पे मैं झूला झूल रही थी। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था। देखिए मैं झूल रही हूँ और जो मुझे झुला रहा है वो मेरा भैया है। और भैया ने इतना तेज़ एक बार ना झुला दिया था कि मैं एकदम लग रहा था कि मैं गिरने वाली हूँ, एकदम ऐसे सीधा हो गया था, मतलब एकदम सीधा नहीं हुआ था, ऐसे ही।
और फ्रेंड्स अब आप देख सकते हैं ये जो अंबेडकर पार्क है उसका एरिया देखिए कितना अच्छा है और ये जो बच्चा है ये कितना क्यूट लग रहा है। और इधर जो हाथी है वो भी एकदम रियल लग रहा है। और इस, इसका पूरा एरिया है। अगर आपको अच्छा लगा तो आप नीचे कमेंट में बताइएगा। और ये थे कुछ लोग। और देखिए यहाँ पे लोग वीडियो बना रहे थे इस पूरे का, क्योंकि उन लोग को अच्छा लग रहा होगा। और देखिए इधर यहाँ पे बैठने की भी जगह है। सॉरी, सारी मतलब इसमें बैठने की भी जगह है। और और फिर फ्रेंड्स मैं चली गई मतलब यहाँ पे मंकी मंकी बार्स पे गई थी। और ये जो लड़का ये बहुत ही अच्छा कर रहा था। मैं तो चढ़ी थी तो कर ही नहीं पा रही थी, इतना मुझे डर लग रहा था। वैसे भी मैं पहली बार इस पे चढ़ रही थी। देखिए मैं चढ़ रही हूँ और अब गिर जाऊँगी, मतलब गिरूँगी नहीं, इसी पे लटकी रहूँगी। और मैं बार बार खड़ी हो जाती थी, इतना ज़्यादा डर लग रहा था, मैं पहली बार चढ़ी थी ना, इसलिए। बाप रे, इतना डर लग रहा था। फिर भैया ने मुझे मेरी थोड़ी हेल्प की ताकि मैं आगे जा सकूँ देखे। और फिर भैया ने तो मुझे यहीं पे रोक दिया था। मेरे हाथ में यहाँ जो रिस्ट है वहाँ पे इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था, इसलिए मैं नीचे उतर गई और मुझे डर भी लग रहा था। और फिर मैं एक, फिर मैं सीसॉ पे चली गई थी। एक अनजान लड़की के साथ झूल रही थी, वो बहुत ही अच्छी लग रही थी देखने से। वो बहुत ही अच्छी लग रही थी बाय नेचर, पर मैंने उससे एकदम बात ही नहीं की थी। आ, मेरी बहन होती ना तो उससे एक एक शब्द तो उससे बोल के ही रहती, क्योंकि वह जो जिसके भी साथ झूलती है खेलती है उससे बात ज़रूर करती है। और मुझे उस पर मज़ा आ रहा था, पर आप देख सकते हैं कितना मैं हंस रही हूँ।
और फिर हम दोनों उतर गए थे क्योंकि मैं थोड़ा बोर हो गई थी, एकदम से सीसा पे झूलते रहो झूलते रहो। फिर मैं आ गई मम्मा के पास। और फिर जब, फिर मम्मा ने कहा कि तो कि घर चलते हैं, फिर मैं तो मैं कही कि थोड़ा और इस पार्क में घूम लेते हैं, पहली बार आए हैं। तो यहाँ पे फिर हम लोग आगे जब गए थे तो इधर मूर्ति मूर्ति बनी थी एक जंगल जैसा जहाँ पे जलपरी है, मगरमच्छ है और नदी में मछलियाँ हैं और एक बंदर है जहाँ पे आम का पेड़ है और सांप भी है। मैंने सबके साथ फ़ोटो भी खींच खींची थी। देखिए ये जो मगरमच्छ है ना, ये आपको रियल लग रहा है कि नहीं?
मेरे पास मत आओ, मैं तुमको खा जाऊँगा।
खाओ के दिखाओ।
अंदर आओ तब चल में।
बेचारी मछली बिना पानी के तैर रही है।
और आपने जिसकी आवाज़ सुनी थी ना, वो भैया की आवाज़ थी, पर वो रियल आवाज़ नहीं थी। भैया ऐसा आवाज़ निकालता एकदम लगता है कि राक्षस। और ये देखिए, ये जो सांप है ना, ऐसा ही मैंने उसी दिन एक सांप देखा था, ये मतलब उससे लंबा था पर बहुत ही डरावना था। वो कोबरा था, उसका फन इतना बड़ा था ना। और देखिए यहाँ पे शेर है जो कि हिरन के पीछे भाग रहा है और ये बंदर है जो कि आम खाने की कोशिश कर रहा है। मुझे तो बंदर थोड़ा फनी लग रहा था मुझे। <laughs> और देखिए इधर सारे मेंढक वेंढक हैं। और इधर फिर हम लोग जा रहे थे घर पे। थोड़ा देर थोड़ा देर मैं ऐसे ही खेली थी वहीं पे ऐसे ही भाग भाग के। और आ, मुझे भी मुझे तो ये पार्क बहुत ही अच्छा लगा, आपको भी अच्छा लगा तो कमेंट में बताइएगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, इसका एरिया भी बड़ा ही था, उसमें पूरे बैठने की जगह थी, झूले भी थे। और फिर मैं मम्मा से कह रही थी कि मम्मा मेरी एक फ़ोटो खींचिए, भैया जब मुझे गोदी में उठाएगा, मतलब उड़ते हुए ही, फिर उड़ते हुए ही मुझे बहुत ही मज़ा आता है। मैं भैया को ऐसे ही घर पे परेशान करती रहती हूँ। और मैंने अपना सामान रख दिया और फिर अपना फ़ोटो खिंचवाने लगी, पर फ़ोटो ही नहीं खिंचा पाई, इतना जल्दी मैं उड़ जा रही थी, मतलब नीचे गिर जा रही थी। फिर भैया ने मुझे ऐसे खींच रहा था भैया कि फिर कि मैं गिरने ही वाली थी। और फिर मुझे एक सांप दिखा तो मैं उस सांप के साथ फ़ोटो भी खींचवा रही।
अकेले हिल रहा है। मैं अकेले खींचूँगी। क्या है?
डस लूँगा तुझे।
और फिर हम लोग घर जाने लगे थे। भैया थोड़ा आगे चला गया था, फिर मुझे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की मुझे एक मूर्ति दिखी तो मैंने मम्मा से कहा कि मम्मा मेरी फ़ोटो खींचिए। मम्मा मेरी फ़ोटो खींचिए तो मैं ऐसे खड़ी हो गई और मुझे लगा मम्मा फ़ोटो खींच रही है, पर मम्मा वीडियो भी बना रही थी। तो मम्मा एक ऑप्शन होता है ना फ़ोटो खींचने का, मम्मा उसी से खींच दी थी फ़ोटो वीडियो बनाते समय कि हम लोग को जल्दी जाना था। और यहाँ सब पौधे लगे हुए थे और अब और अब हम लोग जा रहे थे घर पे। और ये जो मैंने लिया है वो फ़ोटो फ़ोटो था। हम लोग थोड़ी शॉपिंग भी किए थे। फ़ोटो फ़ोटो लिया गया था। और ये है उसका मेन गेट और इधर जो है ये उसकी बाउंड्री है। और ये देखिए ये एक डोरेमोन है, कितना फनी लग रहा है, आप देख सकते हैं। मुझे तो इतना फनी लग रहा था, मैं तो इतना हंस हंस के पागल हो गई थी। और फिर हम लोग चले गए थे, मतलब जा रहे थे घर, मैं आगे बैठ गई और फिर हम लोग घर चले गए। फिर हम लोग ने ये जो नाश्ता था ना, ये हम लोगों ने खाया था। देखिए ये मैगी है, ये हलवा है, गाजर का हलवा और ये मूंग दाल की, मूंग दाल का हलवा है। और ये मैगी, ये मेरा मैगी है और ये आलू के पराठे थे। हाँ, हम, मैं और मम्मा एक साथ खाए थे। भैया कहीं पे चला गया था, इसलिए भैया बाद में आके खाया था। उसे तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था। आपको कैसा लगा ये खाना, आप नीचे कमेंट में बताइएगा। सो सो फ्रेंड्स, यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा। बाय।